जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं मित्रों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों आज मैं आपको एक शाबर मंत्र बताऊंगा। इस मंत्र का प्रयोग कई तरह की चीज़ों में किया जाता है, जैसे कि आपको नज़र लगी हो, टोना लगा हो, टोटका लगा हो, किया हो, कराया हो, गणंत पे आपका पैर पड़ गया हो, इसके अलावा चलाव हो, अभिचार हो, अभिशाप हो, या फिर भूत हो, प्रेत हो, नज़र हो, कोई दोष हो, कोई किया कराया हो, कोई किसी भी प्रकार की इस तरह की समस्या हो, किसी ने कोई टोक मार दी हो, कोई नज़र मार दी हो, या आपका पैर कहीं पड़ गया हो, या आपके चौराहे से कोई चीज़ लग गई हो, या शमशान से कोई चीज़ लग गई हो, या किसी ने कोई आपके घर में कोई लौंग फेंक दी हो, या और कोई दिक्कत कर दी हो, मतलब कि जितनी भी भूत प्रेत आदि व्याधि इस तरह की बीमारियां, रोग जो हैं वो आपको लग गई हो, इन सभी तरह की चीज़ों में यह मंत्र काम करता है। यानी कि आपको कोई बीमारी भी होगी, भूत प्रेत के ज़रिए कोई रोग लग गया होगा, कोई पैर पड़ गया होगा, तो हर प्रकार की चीज़ में ये मंत्र काम करता है। तो इस मंत्र को सिद्ध करना बहुत ज़रूरी है। सिद्ध करने के बाद ही आप इस मंत्र का प्रयोग करें। मंत्र सिद्ध करने के बाद जैसे ही आप इस मंत्र का प्रयोग करेंगे वैसे ही आपकी आदि व्याधि सारी खत्म हो जाएगी। और जो साधक इस मंत्र को सिद्ध करेगा, सिद्ध होते ही मंत्र को उस साधक के ऊपर की सारी बीमारियां, हारी बारी जो भी होगी, भूत प्रेत की बाधा, वो खत्म हो जाएगी। और अन्य व्यक्तियों की भी वो साधक उनकी मतलब उनकी रक्षा कर सकता है इस मंत्र के प्रयोग से। मंत्र आपको बताऊंगा। इस मंत्र को आप होली पे सिद्ध कर सकते हो, दीपावली पे सिद्ध कर सकते हो, दशहरे पे, महाशिवरात्रि पे, और ग्रहण काल में सिद्ध कर सकते हो, नवरात्र के समय कर सकते हो, और गुरु पुष्य योग में, रवि पुष्य योग में, सर्वार्थ सिद्धि योग में, ग्रहण काल में, मतलब कि अच्छे समय पर आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो। जन्माष्टमी के पर्व पे आप इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हो। अब मैं आपको आगे बताता हूँ मंत्र, फिर मंत्र की सिद्धि जो विधान है वो मैं आपको बताऊंगा, और इसके बाद में आपको फिर मैं इस मंत्र का प्रयोग बताऊंगा कि मंत्र को आपको प्रयोग कैसे करना है। तो सबसे पहले मित्रों मैं आपको इस मंत्र की सिद्धि बताता हूँ। देखिए, इस मंत्र की सिद्धि के लिए आपको क्या करना है कि गुरु गोरखनाथ जी को आपको भोग प्रसाद चढ़ाना है, यानी कि गोरख बाबा को, गुरु गोरखनाथ जी को आपको प्रसाद चढ़ाना है। प्रसाद में आप क्या चढ़ाएंगे? रोट का भोग आप गोरखनाथ जी को लगाएंगे। ठीक है, आपको एक मीठा रोट बनाना है, जैसे कि उसमें हम देसी घी डालते हैं और मेवा मिश्री वगैरह डाल करके रोट बनाते हैं, उसका आपको दो रोट बनाने हैं आपको, और गुरु गोरखनाथ जी को भोग में वो देने हैं। अगर आप रोट नहीं बना सकते तो आप और कोई प्रसाद भी दे सकते हो बाबा को, जैसे लड्डू आप दे सकते हो, बर्फ़ी आप दे सकते हो, बताशे का भोग भी आप लगा सकते हो। मतलब कि अगर आपसे हो सके तो कर लेना, नहीं तो आप सिंपल सा जो भी प्रसाद आपके पास उपस्थित हो, बताशे का, और लड्डू का, वो भी आप बाबा को लगा सकते हो। इसके अलावा आपको गुरु गोरखनाथ जी के समक्ष एक सवा मीटर कपड़ा भी आपको ज़रूर रखना है। जो भगवे रंग का कपड़ा होता है, संतरी रंग का, केसरी रंग का कपड़ा जो होता है वो आपको रखना है। और गोरखनाथ जी के समक्ष आपको देसी घी की जोत जलानी है बाबा के आगे और एक धूप बत्ती जलानी है। धूप बत्ती के स्थान पर आप क्या करोगे, एक कंडे में आग बना लोगे, जो उपला होता है, कंडा होता है, उसको सुलगा लोगे आप अच्छे से। और सुलगाने के बाद में आप उसके ऊपर बीच बीच में थोड़ी सी गूगल डालते रहोगे, यानी कि आपको गूगल की धुनी करनी है वहाँ पे, ठीक है। गुरु गोरखनाथ जी के सामने गूगल की धुनी करनी है और ये सारा भोग प्रसाद उनके सामने रख करके तब आप इस मंत्र को सिद्ध करोगे। मंत्र का जप कितना करना है, मात्र 108 बार आपको मंत्र का जप करना है। हवन करने की भी कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको गूगल की धुनी करनी है और मंत्र का जाप आपको 108 बार करना है। अब कौन से दिन आप इस मंत्र को सिद्ध करोगे, होली पे करोगे, दिवाली पे करोगे, नवरात्र में, ग्रहण काल में, ठीक है। आपको मंत्र बताता हूँ मैं, मंत्र सुनिए। मंत्र इस प्रकार है। ओम सतनाम आदेश गुरु को, आदेश पवन पानी को, नाद अनाइद दुंदुबी बाजे, जहाँ बैली जोगमाया साजे, चौसठ योगिनी बावन वीर, बालक की हरे सब पीर, आगे जात शीतला जानिए, बंद बंद बारे जाए मसान, भूत बंद प्रेत बंद, छल बंद छिद्र बंद, सबको मार कर भस्मंत, सतनाम आदेश गुरु को। मंत्र मैं आपको दोबारा से बता, मंत्र अच्छे से सुन लेना। मंत्र सुन करके अच्छे से आप लिख सकते हो, मंत्र को अच्छे से याद कर सकते हो, तब उसके बाद में मंत्र को सिद्ध करना, ठीक है। ओम सतनाम आदेश गुरु को, आदेश पवन पानी को, नाद अनाइद दुंदुबी बाजे, जहाँ बैली जोगमाया साजे, चौसठ योगिनी बावन वीर, बालक की हरे सब पीर, आगे जात शीतला जानिए, बंद बंद बारे जाए मसान, भूत बंद प्रेत बंद, छल बंद छिद्र बंद, सबको मार कर भस्मंत, सतनाम आदेश गुरु को। मंत्र एक बार फिर से बोल रहा हूँ। ओम सतनाम आदेश गुरु को, आदेश पवन पानी को, नाद अनाइद दुंदुबी बाजे, जहाँ बैली जोगमाया साजे, चौसठ योगिनी बावन वीर, बालक की हरे सब पीर, आगे जात शीतला जानिए, बंद बंद बारे जाए मसान, भूत बंद प्रेत बंद, छल बंद छिद्र बंद, सबको मार कर भस्मंत, सतनाम आदेश गुरु को। ये शाबर मंत्र है, इसको आप अच्छे से सुन लो, अच्छे से लिख लो, अच्छे से याद कर लो, फिर उसके बाद में आप इस मंत्र को सिद्ध करोगे। अब जब आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा तो उसके बाद में आपको प्रयोग कैसे करना है, देखिए।
जो भी मैंने आपको दिक्कतें बताई हैं, जो परेशानियां बताई, उन सभी में ये मंत्र काम करता है। अब आपको करना क्या है कि जैसे भी कोई व्यक्ति आपके पास आए जो बीमार हो, जिसको भूत प्रेत की बाधा लगी हो, ऐसी कोई बाधा लगी हो, गणंत पे पैर पड़ गया हो, चौराहे पे पैर पड़ गया हो, तो उस व्यक्ति के ऊपर आपको झाड़ा लगाना है मोर पंख से। जो मोर पंख होता है उस मंत्र से आपको सात बार मंत्र पढ़ना है और झाड़ा लगाना है। फिर आपको सात बार मंत्र पढ़ना है, फिर आपको झाड़ा लगाना है, फिर आपको सात बार मंत्र पढ़ना है, फिर आपको झाड़ा लगाना है। तीन बार आपको झाड़ा मारना है और तीन बार में ही उस व्यक्ति की जो भी बाधा होगी वो ख़त्म हो जाएगी। उसी वक्त वो बाधा तत्काल ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आप लौंग को अभिमंत्रित करके भी उस व्यक्ति को खिला सकते हो, आप जल को भी अभिमंत्रित करके उस व्यक्ति को पिला सकते हो, आप भभूत, जो भभूति होती है वो अभिमंत्रित करके उस व्यक्ति को दे सकते हो अपने घर में छिड़कने के लिए। या फिर आप अगर आप अपने घर में इस मंत्र को प्रयोग कर रहे हो, आप खुद अपने घर में प्रयोग कर रहे हो, तो आपको क्या करना है कि जो कंडा होता है उसको सुलगा लेना है। कंडे के ऊपर आपको थोड़ी सी गूगल डाल देनी है, वो गूगल सुलगेगी तो गूगल का धुआं होगा, उस धुएं को आपको पूरे घर में घुमाना है और ये मंत्र आपको बोलते रहना है। ठीक है, मंत्र बोलते रहना है, पूरे घर में आपको घूमना है और गूगल के ऊपर वो धूप गूगल डालते रहनी है, धुआं करते रहना है। लगातार आपको 11 दिन तक ये क्रिया करनी है। आपके घर के अंदर की भूत बाधा, प्रेत बाधा, किया कराया, मरी मसानी, चौराहे चौराहे पे लगी चीज़, गणंत फणंत, जो भी चीज़ होगी ना, सब नष्ट हो जाएगी, सब भस्म हो जाएगी गुरु गोरखनाथ जी की कृपा से। तो इस मंत्र का प्रयोग करिए और अपने जीवन को सफल बनाइए। जय माता रानी की।